नमस्कार कोई ग्यान चैनल में आपका स्वावत है आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पेटियम बालेट में पैसा को कैसे एड करते हैं डालते हैं तो इस वीडियो को देखते रहें तो चलिए शुरू करते हैं तो Paytium Violet में पैसा को add करने के लिए डालने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने phone में Paytium को open करना है तो चलिए Paytium को open करते हैं Open करने के बाद आपको क्या करना है कि उपर की और scroll करना है स्क्रॉल करने के बाद यहां पापको एक Paytsium Violet का Option दिखेगा, अब आपको Paytsium Violet में पैसा को add करने के लिए डालने के लिए आपको क्या करना है कि Paytsium Violet पे click करना है तो अचलिए click करते हैं, क्लिक करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं कि अभी हमारे प्रीटियम बाइलेट में एक रुपिया भी एड नहीं किये हुए हैं और यहां पर आपको बता देखिए अगर आप Paytium wallet में पैसा को एड करते हैं तो इस पैसा का यूजा आप अपने फोन में मोबाल को रिचार्ज करने में किसी भी चीज का BILL भरने में जैसे कि आप गैस का BILL भर सकते हैं बिजली बिल भर सकते हैं यहाँ आप Paytium Mall से किसी भी चीज को खरिटते हैं, आउडर करते हैं, तो हाँ पर आप इससे payment कर सकते हैं, तो अब आपको Paytium Bylet में पैसा को add करने के लिए, यहाँ पर आपको automatic यहाँ पर आपको 1000 select मिलेगा, तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो भी पैसा डाल हुआ है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है, और यहाँ से इस पैसा को हटा देना है, हटाने के बाद अब आपको Paytium Bylet में जितना भी पैसा डालना है, add करना है, आपको यहाँ पर डाल लेना है, उसके बाद आपको नीचे में एक Proceed to add का option दिखेगा, तो आपको यहाँ पर क क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद इसमें जो भी आपका bank account होगा, यहाँ पर आपको दिख जाएगा, अब आपको क्या करना है कि पैसा को add करने के लिए, डालने के लिए, यहाँ पर आपको एक Pay का option दिखेगा, तो यहाँ पर क्लिक करके आप पैसा को add कर सकते हैं, या UPI के जरिये यहाँ से आप पैसा को add करना चाहते हैं, तो यहाँ से इसको select कर लेना है, उसके बाद अगर आप debit card या credit card के जरिये आप अपने Paytm wallet में पैसा को add करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से इसको select कर सकते हैं, तो चलिए यहाँ पर जो भी इसमें मेरा bank account add है, उससे यहाँ पर हम पैसा add करना चाहते हैं, तो यहाँ पर Pay का option दिया गया है, तो यहाँ पर हम click करते हैं, click करने के बाद अब यहाँ पर जो भी आपका UPI का pin है, वह आपको डाल लेना है, तो चलिए यहाँ पर हम अपना UPI का pin डाल लेते हैं, pin डलने के बाद आपको नीचे में टिक का option दिखेगा, तो आपको यहाँ पर click करना है, click करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि Paytium Bylet में मेरा 1 रुपया successful add हो गया है, अब आपको यहाँ से इसको cut करना है, cut करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि यहाँ आप जितना रुक्या भी पेटियम बाइलेट में एड़ की है यहाँ आप आपको दिख जाएगा तो इस तरह से आप पेटियम बाइलेट में पैसा को आड़ कर सकते हैं और इस पैसा को आप किसी भी चीज का बिल पेड करने में यूज कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को जरू सब्सक्राइब करें धन्यवाद